सो गाइज, अगर आप लोगों को कोई ऐसा डिवाइस चाहिए जिसमें कि आप online classes, gaming, business and content को इजीली कंज्यूम कर पाओ, then tablet is a all in one option for you, जहां पर आप इन सभी कामों को इजीली बिना किसी रोक टोक के कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको एक बड़ा डिस्प्ले एंड बड़ी बैटरी मिल जाती है। बाकी परफॉर्मेंस स्पेक्स भी आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के बजट पे अगर आप कोई tablet ढूंढ रहे हैं, then guys make sure to watch this video. सभी टैबलेट्स का best discounted buying link description में मिल जाएगा, बट वहां जाने से पहले वीडियो को पूरा जरूर देखना एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, बगल वाले बेल आइकन को भी दबा देना। बाकी गाइस चलिए let's get started. Guys, at number five you will get Huawei MediaPad T5, जो कि एक वाईफाई वाला tablet है। अब इस tablet में आपको 10.1 इंच का एक फुल एच डी IPS display मिल जाता है, three G B of RAM and thirty two G B of storage आपको देखने को मिल जाती है। ये लैपटॉप ओनली वाईफाई लैपटॉप है, यहाँ पे आप सिम कार्ड नहीं लगा सकते। एंड 5 मेगापिक्सल्स का कैमरा, 51,000 एम एच की battery and dual stereo speakers भी आपको इस tablet में मिल जाते हैं। And Kirin six fifty nine A fifty three octa core processor मिल जाता है। तो ओवरऑल आप इस लैपटॉप में काफी अच्छे से ऑनलाइन क्लासेस को अटेंड कर सकते हो, इजीली डेटा कंज्यूम कर सकते हो, आप मूवीज वगैरह बाकी चीजें कर सकते हो। अगर आपको बिजनेस पर्पस के हिसाब से कोई लैपटॉप चाहिए वो काम भी आप इसमें कर पाओगे एंड नॉर्मल वाली गेमिंग भी आप इस लैपटॉप में कर पाओगे। यहाँ पर आपको कैमरा इतना अच्छा नहीं मिलता, 2 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, तो वीडियो कॉलिंग वगैरह में आपको दिक्कत आ सकती है। बट एट that price जहां पर ये tablet आपको सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पे मिलता है, उस हिसाब से ये लैपटॉप आपको ठीक ठाक मिल जाता है। तो अगर आपका बजट कम है तभी आप इसको लेना, बट अगर आपका बजट थोड़ा बढ़ सकता है then मैं आपको ये tablet रिकमेंड नहीं करता। Guys, at number 4 you can get Lenovo Yoga Smart Tablet. ये जो tablet है ना स्टूडेंट्स के लिए द बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि जिस प्राइस एंड जिस बजट पे आता है एंड जो वैल्यू आपको प्रोवाइड करता है वो काफी ज्यादा है। लाइक ये tablet आपको अराउंड एटीन टू नाइनटीन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पे देखने को मिलता है। अब इस tablet की बात करूं तो कम्प्लीटली एक पोर्टेबल tablet है, जहां पर आपको 10.1 इंच का एक बड़ा display, four G B of RAM, sixty four G B of storage, WiFi plus four G L T का सपोर्ट मिल जाता है, एट मेगापिक्सल्स का रियर कैमरा, फाइव मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। तो अगर आप ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करना चाहते हो, आप बिजनेस पर्पस के हिसाब से भी कोई लैपटॉप चाहते हो, Lenovo Yoga is the best option for you under eighteen thousand rupees budget. अगर आपका बजट अट्ठारह हजार रुपए है, वहां पे ये tablet काफी अच्छा है। आपको F H D plus display मिलता है, एंड्रॉइड पाई मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप इस tablet में ठीक ठाक गेमिंग कर सकते हो। सेवन थाउजेंड एम एच की एक हाई लिथियम बैटरी मिल जाती है, तो बैटरी बैकअप भी आपको काफी ज्यादा मिलता है। ओवरऑल अगर आप कोई ऐसा tablet चाहते हो जहां पे आपको काफी अच्छा बैटरी बैकअप मिले, आप उसमें गेमिंग कर सको, ऑनलाइन क्लासेस को इजीली अटेंड कर सको, बिजनेस पर्पस के हिसाब से भी आपको एक फास्ट tablet चाहिए, then आप इसको कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको कॉलिंग नहीं भी करनी है then आप सिम मत लगाओ, बट अगर आप कॉलिंग करना चाहते हो तो आप इसमें सिम भी लगा सकते हो। ओवरऑल एटीन थाउजेंड नाइनटीन थाउजेंड रुपीज के प्राइस पे काफी ठीक डील है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहां से जाके आप इजीली इन्हें चेकआउट कर सकते हो।
Guys, here comes number three which is Lenovo Tab 4 8. Guys, ये जो tablet है ना 8 इंचेस के डिस्प्ले के साथ आता है एंड केवल उन्हीं के लिए मैं रिकमेंड करूंगा जिनको एक छोटा tablet चाहिए 8 इंचेस वाला, बट जिनकी नीड है 10 इंचेस वो बाकी टैबलेट्स को कंसिडर कर सकते हैं। अभी ये जो tablet है ना इसमें आपको four G B of RAM, sixty four G B of ROM मिल जाती है। उसके अलावा इसमें आपको डुअल सिम का सपोर्ट मिल जाता है, आप इसमें दो सिम कार्ड्स लगा सकते हो। बाकी 8 इंचेस की एक full H D I P S display मिलती है जो कि nineteen twenty into twelve hundred pixels resolution के साथ आती है। बाकी 8 मेगापिक्सल्स का एक प्राइमरी कैमरा एंड 5 मेगापिक्सल्स का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा मिल जाता है। तो ऑनलाइन क्लासेस के लिए भी ये tablet काफी अच्छा है, बट मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता कि आप ऑनलाइन क्लासेस के लिए कोई 8 इंचेस वाला tablet लो। बैटरी की बात करूं तो वो भी आपको 4850 एम एच की मिलती है जो कि इतनी ज्यादा नहीं है, but for those who want a tablet for business purpose then वो लोग इसे Checkout कर सकते हैं। स्नैपड्रैगन 625 ऑक्टा कोर प्रोसेसर भी मिल जाता है, तो गेमर्स एंड बिजनेस पर्पस लोगों के लिए काफी ठीक लैपटॉप है जिनको नॉर्मल गेमिंग करनी है एंड बिजनेस के लिए कोई tablet ढूंढ रहे हैं वो इस tablet को सेलेक्ट कर सकते हैं। But for study I will not recommend this tablet. At number two we have Samsung Galaxy Tab A seven. Guys, Samsung की तरफ से काफी ज्यादा बिकने वाला एंड ओवरऑल tablet की अगर मैं आपसे बात करूं तो उसमें काफी अच्छी पोजीशन होल्ड करने वाला ये tablet जो कि आता है सैमसंग का Tab A seven which comes with 10.4 inches full H D plus display. ये काफी स्लिम और मेटल बॉडी के साथ आता है। यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर मिल जाता है जो कि आपको एक ठीक ठाक गेमिंग करवाने में कैपेबल है। तीन जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की रोम आपको इसमें मिल जाती है जो कि एक्सपेंडेबल है। उसके अलावा quad speakers and Dolby Atmos का सपोर्ट मिल जाता है। ये tablet केवल और केवल वाईफाई है। इस tablet में आपको किसी भी तरह की सिम का सपोर्ट नहीं मिलता, इट इज वाईफाई ओनली। बाकी लॉन्ग लास्टिंग 7040 एम एच की आपको बैटरी मिल जाती है जो कि फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। 8 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा एंड 5 मेगापिक्सल्स का आपको फ्रंट फेसिंग कैमरा मिल जाता है। तो स्टूडेंट्स के लिए द बेस्ट ऑप्शन है जिनको गेमिंग करनी है, ऑनलाइन क्लासेस भी अटेंड करनी है, डेटा कंज्यूम करना है, काफी ठीक डील है। 20,500 रुपीज के प्राइस पे आता है। बाकी अगर आपको डिस्प्ले के मामले में बेस्ट ऑप्शन चाहिए तो आप सैमसंग के साथ जाओ क्योंकि इसमें आपको बड़ी डिस्प्ले, बड़ी बैटरी एंड परफॉर्मेंस भी काफी ठीक ठाक मिल जाती है। Guys, here comes the best one which is Lenovo Tab M10 जो कि फुल एचडी डिस्प्ले के साथ आता है। यहाँ पे आपको 10.3 इंचेस की एक FHD plus display मिलती है जहाँ पे एकदम नैरो बेजल्स आपको देखने को मिल जाती है। Both side WiFi plus LTE का सपोर्ट मिलेगा तो आप इसमें सिम वगैरह भी लगा सकते हो। 8 मेगापिक्सल्स का auto focus rear camera and 5 megapixels का आपको फ्रंट कैमरा मिलता है। तो ऑनलाइन क्लासेस भी आप इसमें इजीली अटेंड कर सकते हो। फोर जीबी ऑफ रैम मिल जाती है, वन ट्वेंटी एट जीबी की आपको इंटरनल स्टोरेज मिलती है। वैसे आप इसका सिक्सटी फोर जीबी रोम वाला मॉडल भी खरीद सकते हो, वो थोड़ा सस्ता आ जाता है। ये अराउंड ट्वेंटी वन थाउजेंड का आता है एंड वो आपको अराउंड ट्वेंटी या नाइनटीन थाउजेंड के आसपास मिलता है। वैसे इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम एच की लिथियम आयन बैटरी मिलती है, जो कि इतनी ज्यादा तो नहीं है, बट फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी नहीं। यहाँ पर आपको जो बेस्ट चीज मिल रही है ना, वो मिल रहा है इसका MediaTek Helio P twenty two T processor, जिसके साथ में आपको power V R gaming GPU मिल रहा है। तो अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में जो tablet ढूंढ रहे हो उसमें गेमिंग भी करना चाहते हो ना, I mean twenty thousand rupees में best gaming tab, then you can select this one. यहाँ पे आप काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हो इस tablet से एंड बाकी सारी चीजें भी इजीली हो जाती हैं। बाकी ये भी एक thin and light weight tablet है। ओवरऑल गाइज अगर मैं आपसे बात करूं कंक्लूजन की कि कौन सा tablet आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, तो देखो अगर आपको गेमिंग एंड ऑनलाइन क्लासेस के लिए बेस्ट tablet चाहिए आप Lenovo Tab M10 के साथ जा सकते हो। सैमसंग वाला भी काफी अच्छा tablet है। अगर आप बिजनेस पर्पज के हिसाब से कोई छोटा tablet चाहते हो देन आप Lenovo का Tab 4 सेलेक्ट कर सकते हो, उसमें भी आपको काफी सीमलेस एक्सपीरियंस मिलता है। बाकी for all purposes you can check out Lenovo Yoga Smart, जो कि स्टूडेंट्स के लिए द बेस्ट ऑप्शन है। बाकी अगर आपका बजट लो है देन आप Huawei का MediaPad T5 भी सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी नीचे कमेंट्स में जरूर बताना इनमें से आप कौन सा tablet सेलेक्ट करने वाले हो एंड मेरे को ये भी बताओ क्या इसमें कोई tablet छूट गया जो मैं कंसिडर कर सकता था। बाकी गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्द ही किसी नए वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।